विपक्ष के नेता Tika Ram Jully गुरुवार को पहली बार अलवर पहुंचे, जहां उनका कार्यकर्ताओं ने गर्मजोशी के साथ स्वागत किया। इस दौरान उन्होंने मौजूदा प्रदेश सरकार पर हमला भी किया, पर्ची की सरकार बताया। दिल्ली से जब तक कोई समाचार नहीं आता तब तक कोई नेता नहीं बोलता है।
सरकार ढीली सरकार है, पर्ची सरकार है। दिल्ली से जब तक समाचार नहीं है तब तक ये बोल नहीं सकते, तो इसलिए कोई निर्णय नहीं ले पा रहे हैं। सौ दिन की कार्य योजना बता रहे हैं मोदी जी की, साठ दिन निकल चुके हैं, अभी तय नहीं कर पा रहे करना क्या है।
और पिछहत्तरवें गणतंत्र दिवस पर Rajasthan से डॉक्टर माया टंडन को पद्मश्री अवार्ड से नवाजा गया है। आपको बता दें कि माया टंडन Rajasthan से ऐसी पहली महिला हैं जिन्हें रोड सेफ्टी यानी कि लाइफ सेफ्टी क्षेत्र में बेहतरीन काम के लिए पुरस्कृत किया गया। इस मौके पर संवाददाता महिमा जैन ने पद्मश्री अवार्ड विजेता माया टंडन से खास बातचीत की, आप भी सुनिए।
आज भारत अपना 75वां गणतंत्र दिवस मना रहा है। इस अवसर पर पद्मश्री से बड़े दिग्गज हस्तियों को नवाजा गया है। माया टंडन जयपुर से बिलोंग करती है, Rajasthan से माया टंडन को पद्मश्री से नवाजा गया है। मैम, कैसे देखती है आप अपने इस अचीवमेंट को?
देखिए, आज गणतंत्र दिवस को मेरे को 75th Republic Day पे मेरे को सेलिब्रेशन किया गया है और पद्मश्री दिया गया है। सबसे पहले तो मैं नरेंद्र मोदी जी का धन्यवाद देना चाहूँगी। करीब करीब तीन दशक से मैं इसी क्षेत्र में काम कर रही हूँ, जिसके अंदर जीवन रक्षा प्रणाली, सड़क दुर्घटना में लोगों की इमीडिएटली कैसे जान बचाई जा सकती है उसके बारे में हम लोग प्रशिक्षण देते हैं।
सड़क सुरक्षा को लेकर आप लगातार लंबे वर्ष से काम करती आ रही है। जैसे भारतवर्ष में स्वच्छ भारत अभियान का कैंपेनिंग किया गया, अवेयर किया गया लोगों को, लेकिन अभी भी सड़क सुरक्षा को लेकर वो जागरूकता नहीं आ पाई है। क्या चैलेंजेस आपको लग रहे हैं?
जागरूकता तो आ चुकी है, हमारी जनता डेमोक्रेसी को मिसयूज़ करती है, इसीलिए हमारा यूथ रोज़ मर रहा है। और कई बार कहते हैं कि भाई रेड लाइट को क्रॉस नहीं करना चाहिए, हेलमेट पहनना चाहिए, शराब पी के गाड़ी नहीं चलानी चाहिए, पर ये रोड सेफ्टी के बारे में है। मैं बोलना चाहूँ।